इस लेसन में हम बात करेंगे टाइम लाइन कंट्रोल के बारे में सबसे पहले एक इमेज लोट करिए ओपने टोट अविया और ओपनेट इस पहले जो कंट्रोल हमारे पास यहां पर है वो करेंट फ्रेम नंबर बताता है टोटल रेंज है हमारे पास 0-400 जो इस फूटेज में क्योंकि इसमें 400 फ्रेम्स है फोर 0-400 फ्रेंज है 129 इस दी करंट टाइम इंडिकेटर जहां पर यह प्ले हैड है उसके ऊपर भी यह नंबर लिखाता है करंट फ्रेम नंबर 87 और इस इंपट बाक्स में भी लिखाता है आप सिद्धे जंप भी कर सकते हैं अगर आप यह पर टाइप करें तो आप सिद्धे 100 पर जंप कर सकते हैं हैँ यह हमारे टिपिकल इन पराइप करते हैं यह मैं पले करते एपने फिटेज को यह फुरस्स फ्रेम है पे जाने के लिए शॉटक कई है। हो यह लास्ट फ्रेम पर जाने के लिए इसकी शॉटक कट कीlax है कि अगर हैं जो आप यह हम नेश्ट हैं कि हम आया फ़्रिस keeper मे i backward है, j is the hotkey, अगर आप last में हो तो आप play backward कर सकते हो, j hotkey है, यह हमारा i for forward, this is for back one frame, this is forward one frame, और यह है stop button, forward one frame and backward one frame हम arrow key से भी अचीव कर सकते हैं, left arrow for one frame forward, I am sorry, right arrow for one frame forward and left arrow one frame backward, इसका use भी हम कर सकते हैं, next है हमारे पास incremental, jump करना है, हमें एक frame से दूसरे frame में, जैसे कि मुझे 200 से 205 पर jump करना है, तो मैं यहां पर 5 enter करूँगा, जैसे मैं 200 पर हूँ, अब 200 से 205 इस पर click करिए, यह 205 पर जाएगा, अगर मैं इसको कर दूँ 10 और फिर click करूँ तो यह जाएगा 215 पर, इसका shortcut है shift right arrow और shift left arrow, जिससे आप jump कर सकते हो, उतना ही frame जितना frame आपने यहां पर specify किएगे हैं, next is FPS, कि आप इस output को किस frame rate पर यहां पर play करना चाहते हैं, और आपके computer की छमताओं के हिसाब से, यहां पर यह value कम जादा हो सकती है, अब यह 24 ही है, तो यह real time में play हो रहा है, stop that, next button है हमारे पास loop का, कि जब end में पहुंचे, play head, तो behavior क्या होना चाहिए, तो सबसे पहले है हमारे पास loop, इससे क्या होगा, कि जब last में पहुंचेगा, फिर यह 0 से शिरू हो जाएगा, let me stop that, एक बार और click करिए, तो यह है play and stop, जैसी end पे पहुंचेगा, वहाँ stop हो जाएगा, okay, and last one है हमारे पास ping pong, जब यह end पे पहुंचेगा, तो फिर यह backward play होगा, and say start क्यों, okay, तो यहाँ पर हमारे पास देखे, दो red points है, यह in and out points है, इनको आप खुद भी change कर सकते हो, दाकि आप एक new range define कर सको, तो यह आपको 100 से 150 तक चाहिए, enter 100, और control क्लिक करिए इसके उपर, this is our in point, and say आपको 150 तक out point चाहिए, तो control क्लिक करिए इस yellow dot के उपर, yellow triangle के उपर, तो आपकी नई range अब होगी, 98 से 151, और अब आप rewind करोगे, first frame, तो जो in and out range आपने select करी है, उसके first frame पे जाएगा, और अगर आप last पे क्लिक करते हो, तो last पे जाएगा, प्ले करेंगे आप, तो loop भी वो इसी range के अंदर होगा, 98 से 151 के ओड, इसको rehome करने के लिए आप इस पे क्लिक कर सकते हैं, इस button पर, यह वापस आपका 0 to 400 range को करतेगा, अवापस एक करने के लिए allowed के करने करी हैं, कि मै沃 बत्यों सकते हिए जुस्पल के लिए करो वापस। कर एक करने जुत आपका लिए था है, बृ क्वापस।